हेलो गाइज, मैं अंकुर आप सभी का स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। गाइज इस वीडियो में हम बात करेंगे आज लिस्ट हुए गो डिजिट जनरल इंश्योरेंस के बारे में। काफी ज्यादा वॉलेटाइल रहा ये ग्रे मार्केट प्रीमियम के अकॉर्डिंग, बट काफी ज्यादा स्टेबल रहा लिस्टिंग के बाद। काफी ज्यादा इसमें निराशाजनक हाथ लगी है उन लोगों के लिए जिनकी एक्सपेक्टेशन बहुत हाई थी, बट जिन्होंने इससे सही एक्सपेक्टेशन किया था उनको मुझे लगता है एक डिसेंट सा गेन भी मिला है। तो अब जिनको आईपीओ मिला है या जिन्होंने आज फ्रेश बाई कर लिया है वो क्या करें? वो इस आईपीओ में लंबे समय के लिए होल्ड करें, शॉर्ट टर्म के लिए होल्ड करें, या फिर एक दो दिन में निकल जाएं। कितना गेन देने को और मिल सकता है, उसके साथ ही क्या रह सकते हैं स्टॉप लॉस, क्या हो सकते हैं चांसेस, गो डिजिट के बारे में हम सब कुछ इस वीडियो में जानेंगे, डिटेल में करेंगे इसके बारे में चर्चा। बस आपको करनी है दो इंपॉर्टेंट चीजें, एक तो वीडियो में अंत तक बने रहना है और अगर जो चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना है ताकि बेहतर अपडेट्स आपके साथ हमेशा साझा होती रहे। आईपीओ आज के दिन 306 रुपए पे क्लोज हुआ है, करीब 12.50% की तेजी के साथ। बात करें इसके लिस्टिंग गेन की, तो जो लिस्टिंग वो 5.15% की लिस्टिंग गेन के साथ 286 पे लिस्ट हुआ है और ऑलमोस्ट अगर जो प्रोडिक्शन की बात करें तो सही निकली है, जो हम हर बार प्रेडिक्ट करते हैं और मोस्टली टाइम सही निकलती है। ठीक है, तो 5% का गेन ऐसी सिचुएशन में जब हम उम्मीद कर रहे हो कि भाई लॉस ना हो जाए, कहीं ना कहीं अच्छा गेन होता है। अगर जो 10% से ज्यादा का निकाल लें तो मुझे लगता है बहुत ही बेहतर रहा। तो जिन्होंने बहुत ज्यादा उल्टी सीधी उम्मीदें नहीं की थी इस आईपीओ से, मुझे लगता है 5-10% गेन उनके लिए डिसेंट रहा और एटलीस्ट कैपिटल सेविंग तो बिल्कुल ही रहा। तो गाइस मैं आपको इसके बारे में डिटेल्ड एनालिसिस बताने के पहले बता दूं कि इस वाले टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। यहां पे आपको लाइव जब मैं आईपीओ के लिए आता हूं लिंक मिल जाते हैं। साथ में देख लो आज के दिन भी जैकपॉट गेन वाला कॉल, ठीक है, करीब 550 पॉइंट से ज्यादा का देने को मिला और इस तरीके से काफी सारी गाइडेंस। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक नंबर 1 पे मिल जाएगा, जरूर जाकर ज्वाइन कर लेना। और ये एक दिन का नहीं है, रेगुलरली मिलता है। आप कोई भी पुरानी वीडियो उठा के देख लो या फिर चैनल पे आप खुद जाके देख लो, जरूर ज्वाइन कर लेना, नंबर 1 पे इसका लिंक है। तो गाइस आगे बढ़ते हैं और हम चलते हैं चार्ट पे गो डिजिट के और जान लेते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। सो गाइस हम आ गए चार्ट पे गो डिजिट जनरल इंश्योरेंस के। यहाँ पे जो कैंडल्स है वो 5 मिनट की है, ठीक है, सारी कैंडल्स 5 मिनट की है, ध्यान देना इस बात का। अब मैं आपको कुछ ऐसी चीजें बताने वाला हूं जो सीखने के पर्पज से काफी काम आएगी आपके। मैंने पहले आपको कई बार लाइव में बताया है, कई बार वीडियो में बताया है कि अगर जो कोई आईपीओ लिस्ट होता है, ठीक है, और लिस्टिंग के 5 से 10 मिनट कंटिन्यूअस बाइंग चलती है, कोई भी सेलिंग नहीं आ रही है। मान लो 5 मिनट कैंडल है ये, देखोगे आप तो 3 कैंडल ऐसी बनी, ऐसा नहीं कि इसमें सेलिंग नहीं है कैंडल में है, बट जनरली ज्यादा बायर अगर जो है एक्टिव बायर है तो फिर वो एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस को तोड़ता ही तोड़ता है, ठीक है। जैसे कि ये लिस्ट हुआ 286 पे, 290 के आसपास हमें देखने को मिला। उसके बाद 300 का लेवल मैंने आपको बोला था कि मार्क कर लो 300 तक जाएगा, ठीक है। उसका 315 का भी मैंने बोला था, 310 तोड़ने के बाद तो 314 का हाई बना के आया है और अभी आज की क्लोजिंग 300 के ऊपर हुई है, जो कि पॉजिटिव बात है, ठीक है। तो यहां पे हमें कंटिन्यूअस बाइंग आती दिखी, उसके बाद से इसने 305 का हाई बनाया इस कैंडल में, फिर बुकिंग आती दिखी है और फिर उसके बाद इस हाई को तोड़ने के बाद सीधे सीधे टाइम पास करते हुए 314 का हाई बनाता हुआ दिखा। उसके बाद फिर बुकिंग आई है और 300 के ऊपर ही क्लोजिंग हुई है। तो 300 के ऊपर की क्लोजिंग का मतलब है कि पॉजिटिवनेस, ठीक है। आज मार्केट भी पॉजिटिव था, सेंटीमेंट्स भी पॉजिटिव थे और यहां भी पॉजिटिविटी देखने को मिली है। तो अब हमें इसमें क्या फॉलो करना चाहिए ये आपको मैं बताऊंगा उसी चार्ट पे जो मैंने आपको सुबह लाइव में दिखाया था, ठीक है। जो मैंने आपको बोला था स्क्रीनशॉट लेकर रख लो, काम में आएगा, सेम उसी पे मैं आपको बताता हूं। तो गाइस यहाँ पे वही सेम चार्ट है, कुछ भी चेंज नहीं है जो मैंने आपको सुबह बताया था, ठीक है। गो डिजिट का सेम वही चार्ट जो मैंने आपको टारगेट बताया था, जो स्टॉप लॉस बताया था, वो सारी चीजें। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 315 का मैंने मार्क किया था, थोड़ा ब्लरी होगा, आप चाहो तो जो सुबह मैं लाइव आया था वो वीडियो लाइव होगी, जाके चेक कर सकते हो जो जो चीजें मैंने बोली हैं, ठीक है। और 314 का इसने हाई बनाया भी है। तो यहाँ पे गाइस एक चीज आपको समझनी पड़ेगी कि अगर जो इस आईपीओ की लिस्टिंग की एक्सपेक्टेशन थी मार्केट को 300 के नीचे की, ठीक है, और 300 के ऊपर सस्टेन किया है, क्लोजिंग भी 300 के ऊपर हुई है और अच्छी खासी डिलीवरी हुई है, करीब 6 करोड़ क्वांटिटी ट्रेड हुआ और उसमें से 62% लगभग डिलीवरी हुआ है, यानी कि लोग घर ले गए हैं। तो ऐसी कंडीशन में कहीं ना कहीं लोग इस प्राइस पॉइंट पे नियर 300 बाई करने के लिए तैयार बैठे हुए हैं, ठीक है। मैंने आपको बाइंग लेवल भी बताया था कि अगर जो 300 के नीचे मिलता है तो सेफ प्लेयर के लिए बढ़िया है, जितना नीचे मिल जाए 260, 70, 80 के आसपास। लेकिन अगर जो 300 के ऊपर 310, 20, 30 के आसपास मिलता है तो थोड़ा सा अग्रेसिव बायर बाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वो अग्रेसिव बाइंग आपको देखने को मिल रही है और इसका ये मतलब है कि आईपीओ में एक स्ट्रेंथ है, ठीक है। अब ये स्ट्रेंथ तब तक बनी रहेगी जब तक ये 300 के ऊपर सस्टेन करता है, और 300 को तोड़ के अगर जो मान लो पहली सेशन में नीचे आ जाता है तो आपको मैंने एक स्टॉप लॉस दिया था जो ये काफी छोटा है 285 का, 285 के ऊपर है तो पॉजिटिव ही मान के चलेंगे, और अगर जो इसको तोड़ता है तो फिर आईपीओ का जो प्राइस बैंड है, ठीक है। और ये छोटे छोटे स्टॉप लॉस है, इसमें बहुत ज्यादा आपका नुकसान नहीं होना है, आईपीओ मिला है तो आपका बहुत ज्यादा प्रॉफिट नहीं जाने वाला है। तो आपको ये वाला प्राइस बैंड जो कि 272 के नीचे 271 के आसपास का मैंने लगा रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस प्लेस करके रखना है। अगर जो मान लो आपको आईपीओ मिला हुआ है, ठीक है, आपने कुछ क्वांटिटी बुक कर ली तब तो ठीक है, आपने प्रॉफिट पहले ही थोड़ा बहुत निकाल लिया है, अब कुछ क्वांटिटी आपको प्ले करनी है तो आप ये स्टॉप लॉस फॉलो कर सकते हो। मान लो आपने पूरी क्वांटिटी होल्ड कर रखी है तो अपनी कुछ क्वांटिटी पे आप 300 का स्टॉप लॉस फॉलो कर सकते हो ये वाला, और बाकी क्वांटिटी पे ये वाला स्टॉप लॉस या ये वाला स्टॉप लॉस फॉलो कर सकते हो। मान लो आपका 2 लॉट 3 लॉट था या आपको कुछ क्वांटिटी पे थोड़ा सा ज्यादा रिस्क लेना है तो ये वाला स्टॉप लॉस फॉलो कर सकते हो और दूसरा ये वाला। लेकिन अगर जी अपना प्राइस बैंड आईपीओ का तोड़ के नीचे आता है तो कहीं ना कहीं नेगेटिव जोन में चला जाएगा। फिलहाल दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। 300 का तो नहीं इतना ज्यादा स्ट्रांग मैं सपोर्ट बोलूंगा, बट ये वाला 284, 85 का और ये वाला, ठीक है, आईपीओ प्राइस बैंड से थोड़ा सा नीचे, ये दोनों बहुत ही स्ट्रांग प्ले करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आईपीओ से मिला है, आपने बाई किया है, सब कुछ आपको यही फॉलो करना है। अगर जो आपको बाई करना है तो सेम वही चीज, 300 के ऊपर बाई कर रहे हो तो फिर कहीं ना कहीं अग्रेसिव बाइंग है, 300 के नीचे या 290 से लेके 260, 70 के आसपास मिल जाता है तो एक सेफ बाइंग कही जाएगी। अब यहाँ पे वो लोग कि भाई लॉन्ग टर्म में जा सकते हैं, तो गाइस देखो सिंपल सी बात है, मैंने आपको पहले भी बताया था और अभी भी बताया और टेलीग्राम पे भी शेयर किया है कि यहाँ पे इनकी वजह से आईपीओ में ज्यादा हाइप बनी हुई थी, ठीक है। तो Virat Kohli ने जब इन्वेस्टमेंट किया था 75 रुपीज प्राइस बैंड के हिसाब से 2020 में किया था, यानी कि 2020 में किया था। 2020 में कंपनी प्रॉफिटेबल भी नहीं थी, अच्छा खासा लॉस बना रही थी। उस लॉस मेकिंग कंपनी में इन्होंने इन्वेस्ट किया था। तो अगर जो इनकी आज 2 से 2.5 करोड़ की इन्वेस्टमेंट इनके अनुष्का शर्मा की मिला के मान लो 10 करोड़ की बन जाती है, भाई इनको मिल जाता है 7-7.5 करोड़ का प्रॉफिट, तो उस टाइम में रिस्क कितना लिया होगा। तो अगर जो कंपनी अभी लॉस से थोड़ा प्रॉफिट में आई है, अभी थोड़ा सा टाइम और देना पड़ेगा, उसके बाद हमें क्लियर मिलेगा डेटा, तो फिर हमें भी तो रिस्क लेना पड़ेगा। अगर जो हम भी सोच रहे हैं कि भाई मतलब 250, 300%, 400% का रिटर्न इनकी तरह बनाए, तो हमें भी तो रिस्क लेना पड़ेगा। तो अगर जब आप होल्ड करना चाहते हो तो मुझे लगता है आपको 1 साल, 2 साल, 3 साल का टाइम देना पड़ेगा, कम से कम 1 साल से 3 साल का टाइम देना चाहिए, उसके बाद ही इसमें जाना सही रहेगा, चाहे लॉन्ग टर्म में चाहे शॉर्ट टर्म में। हाँ, बट एक स्टॉप लॉस जरूर फॉलो करना चाहिए हमें। अगर जो आपका शॉर्ट टर्म का व्यू है तो शॉर्ट टर्म में स्टॉप लॉस, अगर जो लॉन्ग टर्म का व्यू है तो मान लो आईपीओ प्राइस बंड लेके चल रहे हो रिस्क में, ठीक है, आपको लग रहा है वॉलेटाइल है तो 250 रुपए का, 250 रुपए का लेके चल रहे हो। बट अगर जो आपको बिजनेस पे बिलीव है, सारी चीजें जैसे इसमें ठीक ही है जो डेटा आपको मैंने बताया है डिटेल रिव्यू वीडियो में और सारी चीजों में, तो आप लंबे में भी जा सकते हो। आप इसको रेगुलर ट्रैक करते रहो, हर 3 महीने क्वार्टर के नतीजे आएंगे, 2 क्वार्टर के नतीजे चेक करो, अगर जो कंटिन्यूअस ग्रोथ दिख रही है तो स्टॉक में भी रैली देखने को मिलेगी। अगर जो कोई डाउनग्रेड होता है, कोई दिक्कत होती है, प्रॉब्लम होती है, तो स्टॉक से हम भाई अपना पैसा वापस ले लेंगे, खाली करेंगे, किसी और में इन्वेस्ट करेंगे, जो लॉस होगा वो किसी और से रिकवर हो जाएगा। तो सिंपल सी बात है, अगर जब आप होल्ड करना चाहते हो तो रिस्क आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे बिल्कुल ये नहीं कहा जा सकता कि टारगेट भाई 500 निकल के आ जाएगा, इतनी जल्दी 500 रुपए नहीं जा रहा है, एटलीस्ट 2-3 क्वार्टर तो लग जाना है। कई लोग बोल रहे हैं 500 जाएगा, 2 हफ्ते रुक जाओ, इलेक्शन के बाद ये होगा वो होगा। इलेक्शन से खासा इस बिजनेस को इतना असर नहीं पड़ने वाला है कि इलेक्शन के बाद ये सीधे सीधे 400, 450, 500 चला जाएगा, है ना। इलेक्शन का रिजल्ट पास में ही है। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है, दूसरों की बातों में नहीं आना, आपको खुद की भी एनालिसिस करनी है। हमारी तरफ से कोई बाई सेल रिकमेंडेशन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपको सिखाने और एजुकेशनल पर्पस ये वीडियो दी जाती है। और इस वाले चैनल को भी फॉलो कर लेना, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में 2 नंबर पे है। इस तरह की आईपीओ की न्यूज, मार्केट की न्यूज, जीएमपी सब्सक्रिप्शन सब इस चैनल पे मिल जाता है। तो जाओ फटाफट फॉलो कर लो, और आपने होल्ड किया है या एग्जिट कर लिया कमेंट करके बताना जरूर। अगर जो आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अपना व्यू कमेंट करके जरूर बताना। मिलता है अगली वीडियो में, करते रहिए। Thank you watching guys, please stay healthy, stay healthy and bye bye for now.